नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। और आज मैंने काफ़ी सारे लेवल्स आपको एनालिसिस करके दिया था, जितने लोगों ने देखा होगा वीडियो और काफ़ी सारे लोगों ने पैसा कमाया होगा। और मैं इसीलिए इसीलिए वीडियो बनाता हूं क्योंकि आप लोग को पता चले मार्केट में क्या होने वाला है और कौन से लेवल पर आप अगर ट्रेड लेते हो तो कौन से लेवल पर आप ट्रेड ले सकते हो, वो सारा जानकारी आपको मिले, इसीलिए मैं वीडियो बनाता हूँ। गाइस, अगर पहली बार कोई मेरे चैनल पर विजिट किया है तो मैं उससे निवेदन करना चाहता हूँ, प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इतना बड़ा अपॉर्चुनिटी आपको बाद में नहीं मिलेगा। काफ़ी सारे लेवल्स मैं देने वाला हूँ, ये लेवल्स आपको बाद में दोबारा यूट्यूब में अगर आप ढूंढोगे तो शायद नहीं मिल पाएगा, इसीलिए चैनल काफ़ी सारे चैनल्स के बीच में आपको एक चैनल मिल रहा है, तो प्लीज़ प्लीज़ पहले ही आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आता है, कल अगर मार्केट में आपको वो लेवल्स के ऊपर ट्रेड करके पैसा नहीं बनता है, दोबारा चैनल विजिट करके अनसब्सक्राइब कर सकते हो, इतने दावे के साथ मैं आपको कह सकता हूँ। चलिए, ज़्यादा हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे, डायरेक्टली लेवल्स के ऊपर चलते हैं। पहला स्टॉक आपका रहेगा DLF, और DLF के ऊपर हम लोग डिस्कस करने से पहले प्लीज़ अगर किसी को भी Free Telegram Channel पर ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक मैंने दिया हुआ है, आप लोग चेक करके ज्वाइन कर सकते हो। और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए। चलिए हम लोग डायरेक्ट चलते हैं लेवल्स के ऊपर, और पहला स्टॉक DLF रहेगा, सपोर्ट रहेगा three zero nine forty five पैसा। याद रखिए अगर D L F three zero nine forty five पैसे के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो, सेल कर सकते हो। पहला टारगेट आपका रहेगा three zero six forty five पैसा और थ्री जीरो थ्री फिफ्टी पैसा। याद रखिए आज का जो डे लो है वही आपका नेक्स्ट टारगेट हो सकता है, और अगर इसके नीचे चलता है तो पहले भी आपको लेवल्स दिया हुआ है, वो करीबन ninety eight, ninety seven, ninety eight के आसपास आपको और एक टारगेट देखने को मिलेंगे। बट अभी इनिशियली जो मैं आपको टारगेट बता देना चाहता हूँ, three zero nine forty five पैसे के ऊपर अगर चलने लगता है तो बाय कर सकते हो, सॉरी उसके नीचे सस्टेन करने पे सेल कर सकते हो। एग्जैक्टली अगर three zero nine forty five पैसे के ऊपर सस्टेन करता है तो आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि ये जो लेवल है ये सपोर्ट लेवल है। सपोर्ट के नीचे सस्टेन करने पर सेल करना है, सपोर्ट के ऊपर सस्टेन करने पर बाई करना है। ये तो सबको पता होगा, मुझे यहाँ पर ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए, और रेजिस्टेंस रहेगा three one five seventy forty पैसा, थ्री फिफ्टीन फोर्टी पैसा आपका रेजिस्टेंस का काम करेगा। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करेगा बाय कर सकते हो। टारगेट रहेगा थ्री वन नाइन फोर्टी पैसा, Three twenty two sixty five पैसा। याद रखिए थ्री फिफ्टीन फोर्टी पैसा का रेजिस्टेंस है। जैसे ही रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाय कर सकते हो। टारगेट रहेगा थ्री वन नाइन फोर्टी पैसा, three twenty two rupees sixty five पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। याद रखिए जो भी मैं आपको लेवल्स बता रहा हूँ वो लेवल्स आप लोग नोट करिए और मार्केट में उन लेवल्स के ऊपर आप लोग ट्रेड कर सकते हो। काफ़ी सारे लोग क्या गलती करते हैं कि उनको पता नहीं चलता है कि उन्हें क्या करना चाहिए, और साथ ही साथ वो लोग क्या करते हैं, लेवल्स नोट नहीं करते हैं, मन मन मर्जी अपने तरफ से आ, मार्केट में ट्रेड कर लेते हैं। ऐसा नहीं करना है, आपको लेवल्स को नोट करना है और लेवल्स के हिसाब से आपको ट्रेड करना चाहिए, तभी जाके आपको पता चलेगा कि मार्केट में क्या होने वाला होने वाला है और कहाँ पर ट्रेड करना है, सपोर्ट कहाँ पर है, रेजिस्टेंस कहाँ पर है, बहुत सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। चलिए नेक्स्ट स्टॉक आपका रहेगा Tata Motors. Tata Motors के ऊपर थोड़ा देखेंगे और Tata Motors जितने लोगों ने कल आ, वीडियो देखा होगा डेफिनेटली पता चला होगा जो लेवल्स मैंने दिया था वो लेवल्स वर्क करता है। हमने Tata Motors का लेवल अगर मैं आ, थोड़ा अगर यहाँ पर डिस्कस करूँ आपको फोर ज़ीरो फाइव अगर चलता है three ninety three seventy five पैसे के ऊपर अगर सस्टेन करता है तब आपको मैंने बाई करने का सजेशन दिया था three ninety seven, four hundred, four zero five sixty पैसा। करीबन तीन टारगेट मैंने बताए थे, तीन टारगेट आपको यहाँ पर अचीव हुआ है। करीबन फोर ज़ीरो नाइन एटी पैसा का लेवल आपको यहाँ पर अचीव होते हुए देखने को मिला है। Four zero seven forty five पैसा तक था, बट इसने अनफॉर्चुनेटली नाइन का इसमें हाई लगाया, टेन का सॉरी। तो अब चलते हैं कल ये आ, कौन से लेवल पर आप इसको ट्रेड कर सकते हैं वो देखेंगे। फिलहाल सपोर्ट रहेगा फोर ज़ीरो टू ट्वेंटी पैसा, सपोर्ट कुछ ऐसा है। और एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ओके छोड़ दीजिए इसको। और सपोर्ट रहेगा फोर ज़ीरो टू ट्वेंटी पैसा। अगर फोर ज़ीरो टू ट्वेंटी पैसा के नीचे अगर ये सस्टेन करता है तब आप लोग सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा three ninety eight thirty five पैसा और three ninety four fifty five पैसा, यहां तक आपको टारगेट रहेगा। रेजिस्टेंस रहेगा फोर ज़ीरो नाइन नाइन्टी पैसा, यानी कि आज का डे हाई। जैसे ही डे हाई के ऊपर चलता है डायरेक्ट आपको एक टारगेट देखने को मिलेगा फोर वन फाइव फोर्टी पैसा। याद रखिए फोर वन फाइव फोर्टी पैसे के फोर्टी पैसा मैं इसीलिए दे रहा हूँ क्योंकि फोर वन सिक्स फोर्टी पैसा है तो ये काफ़ी बड़ा हाई हो जाता है। तो ये जो लेवल है चार सौ इक्कीस चार सौ बीस नब्बे पैसा से लेकर इसी के बीच में एक मैंने रेजिस्टेंस आपको दिया हूँ, करीबन एक रुपये के नीचे ही है।
तो कहीं ना कहीं चौदह पंद्रह का हाई लगा सकता है। तो इसीलिए आपको मैं four one five forty पैसा दे रहा हूँ, आप लोग सेफली यहाँ से एग्जिट कर सकते हो। अगर four one five forty पैसा के ऊपर भी सस्टेन करता है फोर ट्वेंटी रुपीज़ नाइन्टी पैसा, यहाँ तक आपको चांसेस मिलेगा ट्रेड करने का, याद रखिए। और four zero nine ninety पैसा के ऊपर चले तो बाई करिए, four one five forty, four twenty ninety पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट मिलेगा। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट आपका रहेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। कल हमने देखा था, शायद जिंदल स्टील देखा था, जिंदल स्टील ने सपोर्ट ब्रेक नहीं किया, एग्जैक्टली सपोर्ट पर होल्ड किया। तो हम लोग अभी चलते हैं थोड़ा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ऊपर, और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अभी एक अच्छे ब्रेकआउट लेवल के आसपास अभी आ रहा है, तो ये ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है ये लेवल को। तो हम देखेंगे कि four fifty seven fifty eight का जो लेवल है, क्या ये लेवल उसको ब्रेक करने की कोशिश करेगा या नहीं, दोबारा रिटेस्ट करता है या नहीं करता है, अगर करता है तो कहाँ तक जाएगा वो देख लेंगे हम भी। <clears throat> Sorry, support रहेगा फोर फिफ्टी वन ट्वेंटी पैसा। अगर State Bank of India four fifty one twenty पैसा के नीचे सस्टेन करता है, आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा फोर फोर्टी सिक्स, दूसरा रहेगा four forty three forty five पैसा, तीसरा रहेगा फोर फोर्टी रुपीज़। तो याद रखिए फोर फिफ्टी वन ट्वेंटी पैसा के नीचे आप जब जैसे ट्रेड करोगे आप लोग सेल कर सकते हो, वहां से टारगेट आपका रहेगा four forty six, four forty three, forty five पैसा और फोर फोर्टी। रेजिस्टेंस रहेगा four fifty, four forty five पैसा। जैसे ही फोर फिफ्टी, फोर फोर्टी फाइव पैसे के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाई कर सकते हो। टारगेट रहेगा four fifty seven seventy five पैसा, four sixty two forty five पैसा। याद रखिए दोस्तों, अगर State Bank of India four fifty four forty five पैसे के ऊपर सस्टेन करता है तभी आपको बाई करना चाहिए। टारगेट रहेगा four fifty seven seventy five पैसा, four sixty two forty five पैसा, यहां तक आपको टारगेट देखने को मिलेंगे। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। जो भी लेवल्स बता रहा हूं प्लीज आप लोग वो लेवल्स नोट करके मार्केट में जरूर ट्रेड करिएगा। नेक्स्ट आपका रहेगा अशोक लेलैंड। चलिए अशोक लेलैंड में अभी थोड़ा देख लेते हैं। अशोक लेलैंड में काफ़ी अच्छा ट्रेड आपको देखने को मिला होगा और हमने प्रीवियस डे में जो भी लेवल्स यहाँ पर हमने डिस्कस किए थे, जितने लोगों ने देखा होगा one thirty seven ninety five पैसा तक हमने आज के लिए ट्रेड प्लान किया था, बट फोर्टी रुपीज़ का इसने एक हाई लगाया। तो हम लोग देखेंगे कल कौन से लेवल पर आप उसको ट्रेड कर सकते हो, सपोर्ट कहाँ पर है, रेजिस्टेंस कहाँ पर है, ट्रे, आ, मतलब आ, कैंडल तो काफ़ी अच्छा बना है और मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि इसको बयालीस तैंतालीस का जो लेवल, इसको दोबारा पैंतालीस को दोबारा रीटेस्ट करना चाहिए। तो ये कहाँ पे सपोर्ट लेगा, कहाँ पे रेजिस्टेंस को क्रॉस करेगा, वो हम लोग अभी देखेंगे। सपोर्ट रहेगा एक सौ अड़तीस चालीस पैसा इंट्राडे के लिए। अगर एक सौ अड़तीस चालीस पैसा के नीचे अशोक लेलैंड सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट आपका रहेगा एक सौ छत्तीस पचासी पैसा, एक सौ छत्तीस पचासी पैसे के नीचे चलता है एक सौ पैंतीस तीस पैसा और एक सौ तैंतीस पचहत्तर पैसा। याद रखिए एक सौ अड़तीस चालीस पैसा के नीचे अगर सस्टेन करता है तभी आपको सेल करना चाहिए। पहला टारगेट आपको यहां पर देखने को मिलेगा एक सौ छत्तीस पचासी, एक सौ पैंतीस तीस, एक सौ तैंतीस पचहत्तर पैसा। दोस्तों ये लेवल्स आपको मैं बता दे रहा हूं, ध्यान से आप लोग ये लेवल्स नोट करके रखिए क्योंकि यही लेवल्स आपको कल मार्केट में काम करने को मौका देंगे आपको। तो रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस अभी कहां पर है, रेजिस्टेंस थोड़ा देख लेते हैं हम कभी। रेजिस्टेंस रहेगा एक सौ चालीस, जैसे ही डे हाई क्रॉस कर लेता है तो काफी अच्छा टारगेट आपको यहां पर देखने को मिलेगा। डे हाई के ऊपर अगर चलता है डायरेक्टली एक सौ चालीस एक सौ पैंतालीस पैसे के आसपास, एक सौ चालीस एक सौ पैंतालीस पैसे के आसपास आपको एक और एक टारगेट देखने को मिलेगा। अगर ये टारगेट को भी क्रॉस करता है तो उसके आगे आपको एक सौ तैंतालीस तक भी टारगेट आपको देखने को मिलेंगे। याद रखिए जो लेवल्स आपको बता रहा हूं वो लेवल्स के हिसाब से आप लोग काम कर सकते हो। याद रखिए एक सौ चालीस के ऊपर चलता है एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस पैसा और एक सौ तैंतालीस आपको नेक्स्ट टारगेट रहेगा। जो भी लेवल्स बता रहा हूं ध्यान से आप लोग के लेवल्स नोट करके रखिए और कल मार्केट में इनके ऊपर आप लोग ट्रेड कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट आपका रहेगा Tatasteel. Tatasteel के ऊपर हम लोग डिस्कस करने से पहले ज़रूर बताना चाहता हूं, अगर आपको वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए सो that in future कोई भी वीडियो अपलोड करता हूं तुरंत आपको पता चले और आप उन लेवल्स के ऊपर ट्रेड कर सको। चलिए Tatasteel का भी थोड़ा पंद्रह मिनट का चार्ट मैं आपके सामने अभी लाया हूं, अगर आप देख रहे हो तो सही से देख लीजिए, ये पंद्रह मिनट का चार्ट है। और गाइस अगर किसी को भी Free Telegram Channel पर ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया हूं, चेक करके ज्वाइन कर लीजिए। चलिए Tatasteel का सपोर्ट देखते हैं आठ सौ सत्ताईस। याद रखिए Tatasteel अगर आठ सौ सत्ताईस के नीचे सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। कहां तक टारगेट है, मैं अगर चार्ट को जूम आउट भी करूं तो आपको काफ़ी दूर देखने को मिलेगा, बट इतना दूर हम लोग नहीं जाएंगे फिलहाल के लिए। हम लोग अभी थोड़ा डेली चार्ट में ही चले आते हैं। और <clears throat> डेली चार्ट में आपको थोड़ा दिखा देता हूं, तब आपको पता चल जाएगा। ये आपका डेली चार्ट है, आपको अभी बहुत छोटा दिख रहा होगा क्योंकि आ, सिस्टम में है। हम इसको थोड़ा अगर बड़ा करेंगे तो आपको थोड़ा बड़ा करेंगे तो और पता चल जाएगा। ये इतना बड़ा करके मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। चलिए, Tatasteel का सपोर्ट रहेगा आठ सौ सत्ताईस। जैसे आठ सौ सत्ताईस के नीचे Tatasteel सस्टेन करता है, आपका पहला टारगेट आपको पहला टारगेट आपको देखने को मिलेगा आठ सौ उन्नीस, आठ सौ उन्नीस रुपये का सपोर्ट देखने को मिलेगा आठ एक नौ। अगर आठ एक नौ के नीचे भी चलता है तो डायरेक्टली आपको सात सौ नब्बे का टारगेट देखने को मिलेगा। बट उससे पहले आपको और एक टारगेट फेस करना पड़ेगा आठ सौ चार पर, आठ सौ चार फिफ्टी पैसा। याद रखिए आठ सौ सत्ताईस के नीचे अगर Tatasteel सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा पहला टारगेट रहेगा आठ एक नौ, आठ सौ चार फिफ्टी पैसा, सात सौ नब्बे, यहां तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। और अगर रेजिस्टेंस की बात कहूं, रेजिस्टेंस रहेगा आठ चार एक फिफ्टी पैसा, आठ चार एक फिफ्टी पैसा के ऊपर सस्टेन करता है आठ फिफ्टी सिक्स, आठ सेवेंटी थ्री एटी फाइव पैसा। गाइस आठ इकतालीस फिफ्टी पैसा रेजिस्टेंस है Tatasteel का, उसके ऊपर सस्टेन करने पर बाई करिए आठ फिफ्टी सिक्स, आठ सेवेंटी थ्री एटी फाइव पैसा, यहां तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। I hope आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। जो भी लेवल्स आपको बता रहा हूं खास करके वो लेवल्स नोट करिए। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करिए। किसी को भी अगर ट्रेनिंग प्रोग्राम वगैरह ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे एक ईमेल आईडी दिया गया है, वो ईमेल आईडी आप लोग चेक करके ज्वाइन कर सकते हो। और उसके साथ साथ किसी को भी Free Telegram Channel ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे उसी टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करिए और आपको सारे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। चलिए, I hope आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा। प्लीज़ सेफली ट्रेड करिए, जो भी लेवल्स बता रहा हूँ वो लेवल्स नोट करके ट्रेड करिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।